दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी दबा दीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशंस आपको टाइम पे सबसे पहले मिले। नमस्कार दोस्तों, आप सभी के जीवन का, मेरे जीवन का एक सपना रहता है और उस सपने के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं हर इंसान के उस सपने की जिसके लिए वो जीता है, जिसके लिए कमाता है और हर इंसान उसे पाना चाहता है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं आपके अपने घर की। आज आप कहेंगे कि मैं घर की बातें क्यों कर रहा हूं? दोस्तों, एक ऐसा इशू है, एक ऐसा सेंटिमेंट है हम लोगों का जो हमारे आत्मा से, हमारे दिल से, हमारे एफर्ट से, हमारे परिवार से, हमारी फीलिंग से जुड़ा हुआ है। हम सब चाहते हैं कि हम चाहे हिंदुस्तान में रहें, चाहे हिंदुस्तान से बाहर रहें, हम सबके पास अपना घर हो। घर का सपना तो हम ले लेते हैं, बट क्या घर का सपना हकीकत में सबका पूरा हो पाता है? दोस्तों, आज की रेट में महंगाई जिस कदर हो चुकी है, अगर देखा जाए तो कहीं पे भी छोटे से छोटा घर बढ़िया जगह में, अच्छी कॉलोनी में, अच्छी फैसिलिटीज के साथ में, अच्छी सिक्योरिटी के साथ में, अच्छी सोसाइटी के साथ में, अच्छी फैसिलिटीज के साथ में, दोस्तों एक करोड़ से कम का नहीं आता। अगर आप फ्लैट्स भी लेने जाते हैं किसी अच्छी लोकेशन में तो आपको एक करोड़ से कम का फ्लैट आपको नहीं मिलेगा। अगर आप ऐसी जगह में जाते हैं जहाँ पे सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज करनी पड़ती है या फैसिलिटीज कॉम्प्रोमाइज करनी पड़ती है, वहां भी चालीस पचास लाख रुपए से कम का कोई फ्लैट नहीं मिलेगा आपको। अगर आप जमीन लेके मकान बनाना चाहते हैं तो वो एक करोड़ से कम की जमीन नहीं आएगी, उसको बनाने का ऊपर का खर्च अलग से है। दूसरी बात, आज की डेट में सभी के फाइनेंशियल पोजीशंस इतनी टाइट हैं, जॉब सिक्योरिटीज इतनी अनसर्टेन है, कोविड की वजह से लोगों की नौकरी चली गई है, तो लोगों का जो घर खरीदने का सपना था वो ऑलमोस्ट चकनाचूर सा होता दिखाई दे रहा है। क्योंकि आपके मन में जैसे ही आप घर खरीदने की बात करते हैं, आप home loan लेने की बात करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल 90% लोग home loan लेके ही घर खरीदते हैं और वो एडवाइजेबल भी है, क्योंकि किसके पास आज की डेट में एक करोड़ रुपए घर में रखे हुए हैं या किसके पास एक करोड़ रुपए का बैंक बैलेंस है। और सैलरी वालों के पास तो एक करोड़ रुपए सपने की बात होती है दोस्तों। तो सैलरी वाला क्या सोचता है कि मकान तो लेना ही है, कब तक किराए के मकान में रहेंगे, तो हम एक EMI बना लेते हैं, home loan ले लेते हैं और home loan को धीरे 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 चुकाते रहेंगे। दोस्तों, अक्सर देखा गया है जो home loans हैं वो 20 साल से कम की अवधि के लिए नहीं लिए जाते हैं। 20 साल में अगर देखा जाए जो उनका ब्याज है, वो ब्याज को इकट्ठा करने के बाद अगर सपोज कीजिए आपने एक करोड़ का home loan लिया है तो 20 साल के बाद में आपको कम से कम 2 करोड़ रुपए देने पड़ते हैं। मतलब आपकी जेब से एक करोड़ रुपए एक्स्ट्रा जाएगा जो ब्याज के रूप में। मतलब आपने एक करोड़ की EMI नहीं ली है दोस्तों, आपने कम से कम 2 करोड़ रुपए की EMI ली है। अब 2 करोड़ रुपए 20 साल में आप चुका देंगे अपना मकान लेने के लिए। आप खुश होते हैं कि आपके पास अपना मकान है, और आप ये भूल जाते हैं कि 20 साल तक आपने एक EMI चुकाई है, आपने एक पैसा भरा है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं, एक ऐसा नुस्खा बताने वाला हूं जिससे आपका घर बिल्कुल फ्री का हो जाएगा। जब 20 साल के बाद आपकी EMI खत्म होगी तो आपके हाथ में उतना ही पैसा ऑटोमेटिकली आ जाएगा जो आपके आने वाले फ्यूचर के लिए, आपके बच्चों के फ्यूचर के लिए बहुत ही बहुत ज्यादा सहायक होगा।
दोस्तों देखिए, हर माँ बाप चाहते हैं कि अपने बच्चों को घर दें, कम से कम छत अपनी हो। दिल्ली जैसे शहर में अगर आप रहते हैं, मुंबई जैसे शहर में रहते हैं, किसी और महँगी मेट्रो में रहते हैं, बेंगलोर में, चेन्नई में, तो वहाँ पे भी चीज़ें बहुत महँगी है दोस्तों। और ऐसी जगहों में हर इंसान मकान ले पाए ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। तो मैं आप जो ट्रिक जो बताने वाला हूँ उस ट्रिक को बहुत ध्यान से समझिएगा। हो सकता है आपने इसको पहले सुना भी हो, तब भी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है इसको गौर से समझिएगा, क्योंकि अगर आपने सुना था तो और आपने नहीं किया तो बहुत बड़ी गलती आपने की। और जो लोग नए इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों, प्लीज अंत तक इसको जरूर देखें, पूरा वीडियो देखें, आधा अधूरा ज्ञान किसी काम का नहीं है, क्योंकि ये ट्रिक आपके इतने जबरदस्त काम आने वाली है जिससे आप हैरान हो जाएंगे कि आप चाहे एक करोड़ का मकान लेना चाहें, आप दो करोड़ का मकान लेना चाहें, जैसी आपकी फाइनेंशियल कैपेसिटी है, जैसी आपकी सोर्स ऑफ इनकम है, जैसी आप EMI बना सकते हैं, उस पर डिपेंड करेगा। बट हाँ, ये मेरी प्रॉमिस है, ये मेरी गारंटी है कि जब आपका मकान का home loan खत्म होगा उसी वक्त आपके पास जितना आपने चुकाया है उतना पूरा का पूरा पैसा आपको वापस मिल जाएगा। मतलब मकान का मकान और पैसे का पैसा, दोनों चीजें अपनी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और नए अगर हैं आप इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस रखें ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको हमेशा टाइम पे मिले। दोस्तों आप स्क्रीन पे एक एक्सेल शीट देख पा रहे होंगे। एक्सेल में मैंने कुछ फॉर्मूलाज डाले हैं, ये आप गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। आपको एक एसआईपी कैलकुलेटर की आवश्यकता होगी। दोस्तों वीडियो को बिल्कुल मत छोड़िएगा। मैंने आपको कहा था कि अगर आपको लगे एसआईपी कैलकुलेटर एसआईपी बेच रहा है, मैं आपको कोई म्यूचुअल फंड बेचने वाला नहीं हूं, बट हाँ मैं आपको एक तरीका बताने वाला हूं जिससे आपको ये पता रहे कि मैं ऐसा क्या करूं, कितने रुपए की सेविंग करना स्टार्ट करूं, कहां निवेश करूं, कैसे निवेश करूं कि जैसे जैसे home loan मेरा खत्म हो वैसे वैसे मेरे पास पैसे इकट्ठे हो जाए, मेरी वेल्थ एक्यूमुलेट हो जाए। दोस्तों यहाँ पे इसमें देखिए मैंने आपके सामने क्या रखा है, यहाँ पे लिखा I want rupees, मतलब आपको कितने पैसे चाहिए। अमूमन अगर देखा जाए तो कोई भी इंसान 80 लाख 90 लाख से कम का home loan नहीं लेता है। आप मान के चलते हैं कि आपने 80 लाख का home loan लिया, बट 20 साल के बाद 80 लाख रुपए कम से कम 1 करोड़ 60 लाख रुपए हो जाएंगे 100% ब्याज मिला के। ठीक है, अगर आप ब्याज की बात करना चाहते हैं तो ठीक है, अगर ब्याज की बात नहीं करना चाहते तो भी ठीक है। अगर हम सिर्फ मूल की बात करें कि आपके 80 लाख रुपए जो थे कम से कम वो वापस आ जाए, तो मैंने यहाँ भर के रखा आपके लिए कि मुझे 80 लाख रुपीस चाहिए। ठीक है, 80 लाख रुपीस चाहिए कितने साल में, 20 साल में। 20 साल का home loan तो मैं लेने ही वाला हूं। तो मेरी आपसे गुजारिश क्या है, ये एक्टिविटी आप कब करेंगे, ये एक्टिविटी जब प्लान करेंगे जैसे ही आपकी home loan की EMI बनेगी वैसे ही आपको ये काम करना है। पहले समझ लेते हैं अब आपको करना क्या। किसी भी अच्छे म्यूचुअल फंड में अगर आप पैसा लगाते हैं तो कंपाउंडिंग जो रिटर्न्स उसकी रहती हैं वो 13-14% की सीएजीआर रहती है। और बहुत से अच्छे फंड्स ऐसे भी हैं, टाटा के, बिरला के या एचडीएफसी के, बहुत सारे ऐसे म्यूचुअल फंड्स हैं जिन्होंने 16-16, 18-18% की कंपाउंडिंग रिटर्न्स भी दी हैं 20-20 साल में। वो आप गूगल कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं, बहुत अच्छे म्यूचुअल फंड्स आपको मिल जाएंगे। दोस्तों आपको करना क्या है, जैसे ही आपकी home loan की EMI बनती है वैसे ही आपको एक अपनी investment स्टार्ट कर देनी है आज ही। जब आप किसी खर्चे की EMI बांध सकते हैं तो एक म्यूचुअल फंड की EMI बांधने में क्या दिक्कत है दोस्तों? डायरेक्ट लीजिए, इनडायरेक्ट लीजिए, अपने एडवाइजर से पूछ के लिए जहां से लेना लीजिए, अपनी आर एन डी करने के बाद, रिसर्च करने के बाद लेना लीजिए, बट अपनी एक एसआईपी स्टार्ट कीजिए। अगर आपने अभी तक नहीं की, अगर आप सोचते हैं एसआईपी से होगा क्या, investment into mutual fund is also subject to market risk, सुना है आपने, खतरा तो हर जगह है दोस्तों, रिस्क हर जगह है।
हम जीवन में निकलते हैं, घर से बाहर निकलते हैं तो भी खतरा है। हम जो खाना खाते हैं उसकी फूड पॉइजनिंग होने से भी खतरा है। जो पानी पीते हैं उसकी वजह से अगर पॉइजन हो जाए तो जॉन्डिस हो सकता है, उसका भी खतरा है। तो पानी पीने में खतरा है, खाना खाने में खतरा है, खराब जहरीली हवा सूंघने में खतरा है, पॉल्यूशन में जीने में खतरा है, गाड़ी गलत चलाने में खतरा है, तो खतरा कहाँ नहीं है। तो वो रिस्क तो अगर आपको जिंदगी में लेना है तो लेना ही पड़ेगा। अगर आप ये रिस्क उठा रहे हैं कि आपको एक करोड़ रुपए का home loan लेना है, मकान खरीदना है, तो ये आपको रिस्क वाला कदम उठाना ही होगा दोस्तों। इसके बिना कोई चारा नहीं है दोस्तों। मैजिक देखिएगा, पूरा वीडियो अंत तक देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है। अब 20 साल का आपका टेन्योर रहेगा। हम एक्सपेक्टेशंस मान के चलते हैं 15% के आसपास की एक कंपाउंडिंग रिटर्न्स मिल जाती है, एक अच्छे खासे ठीक ठाक से म्यूचुअल फंड के अंदर में 15% बहुत आसानी से मिल जाता है। आप ये मान के चलिए आपको क्या करना होगा दोस्तों, छह हजार अट्ठाईस रुपए की आपको एक एसआईपी स्टार्ट करनी होगी। मतलब अगर आपका म्यूचुअल फंड खाली बहुत खराब रिटर्न्स देता है, सिर्फ 8% को मीट करता है, तो आपको आज तेरह हजार नौ सौ सत्तर रुपए की एसआईपी को पालना होगा, आपको बनाना होगा, म्यूचुअल फंड में निवेश करना होगा हर महीने में। और 10% की अगर रिटर्न्स मिलती है तो ग्यारह हजार पचास रुपए आपको महीने के लगाने होंगे। वहीं 15% की अगर रिटर्न्स मिल जाती है, जो मिल जाती है, आसानी से मिल जाती है दोस्तों, तो six thousand twenty eight rupees आपको इन्वेस्ट करने हैं। और अगर सत्रह साढ़े सत्रह परसेंट के आसपास की रिटर्न मिलती है तो आपको कम से कम चौवालीस सौ रुपये, four thousand four hundred twenty rupees आज इन्वेस्ट करने होंगे। अगर बीस परसेंट के आसपास की कंपाउंडिंग रिटर्न आ जाती है तो three thousand two hundred thirty one, मतलब तीन हजार रुपये। मतलब मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि आप दोनों के बीच की अगर बात करें, पंद्रह और सत्रह के बीच की अगर बात करें तो छह और चार हजार के बीच में पांच हजार रुपए, मिनिमम पांच हजार रुपए की आप एसआईपी प्लान कर दीजिए दोस्तों अगले बीस साल के लिए। और मैजिक देखिए दोस्तों, मैजिक क्या होगा, अब यहां पे मैं आपको दिखाता हूं कि आपको करना क्या होगा। मान लीजिए आपने पांच हजार रुपए की एसआईपी प्लान की है और बीस साल के लिए आप प्लान कर रहे हैं, देखिए ये मैंने आपके लिए करके रखा है, और पंद्रह परसेंट की अगर रिटर्न आ जाती है तो देखिए sixty six lakhs thirty five thousand rupees, मतलब मोटा मोटा सिक्सटी सिक्स लाख रुपीज आपको वापस मिल जाएंगे। हम अस्सी लाख की बात करते हैं, पर पांच हजार के आसपास बात करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, तो छियासठ लाख रुपए आपको वापस मिल जाएंगे। वापस से चलते हैं कि हमें अगर एक करोड़ साठ लाख पूरा वापस चाहिए तो हमें कितना निवेश करना होगा दोस्तों। अगर मान लीजिए एक करोड़ साठ लाख की बात करते हैं, अगर एक करोड़ साठ लाख की बात करते हैं वही बीस सालों में पंद्रह परसेंट की एवरेजिंग रिटर्न के हिसाब से, तो आपको बारह हजार रुपए महीने आज ही इन्वेस्टमेंट करना होगा। दोस्तों अगर आप अस्सी लाख रुपए की EMI home loan के लिए बांध रहे हैं तो कम से कम अस्सी हजार रुपए मंथली आपकी EMI जाएगी ही जाएगी। सोचिए जब अस्सी हजार रुपए का खर्चा बांध रहे हैं तो बारह हजार रुपए का निवेश क्यों नहीं कर सकते? और ये निवेश वो है जो आपने खर्चा किया है वो वापस लौटा के देगा। अस्सी हजार रुपए जा रहे हैं हर महीने, बारह हजार रुपए आपके निवेश हो रहे हैं जो ये अस्सी हजार रुपए वापस आपको निकाल के देगा। सोचिए कितनी कमाल की बात है दोस्तों। यहाँ पे देखिए अगर पंद्रह परसेंट के आसपास की रिटर्न आती है तो खाली बारह हजार रुपए आपको निवेश करने हैं, और आपका म्यूचुअल फंड अगर आपको बीस परसेंट की रिटर्न निकाल के देता है तो छह हजार चार सौ बासठ रुपए, मतलब मोटा मोटा अगर सात आठ हजार रुपए आप निवेश करते हैं तो जो आपका मकान आपने लिया है आज अस्सी लाख रुपए का, कल एक करोड़ साठ लाख रुपए आपको जेब से देने बीस साल के अंदर में, तो अगर आज ही आप बारह हजार रुपए के आसपास की एसआईपी बांध लेते और बाजार आपको पंद्रह सोलह सत्रह परसेंट की अगर रिटर्न्स निकाल के देता है, जो निकाल के दे सकता है किसी भी सूरत हालात में, अच्छे ब्लू चिप फंड्स बहुत शानदार रिटर्न देते हैं दोस्तों। आपको म्यूचुअल फंड्स को तलाशना है, उनमें एसआईपी स्टार्ट करनी है, हाँ, पर यह कदम उठाना होगा कब, ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे ही आपकी home loan अप्रूव होगा, जैसे ही पहले महीने की EMI आपकी कटनी स्टार्ट होगी, EMI के साथ साथ में आप एसआईपी स्टार्ट करेंगे कैलकुलेट करके। और ये कैलकुलेटर अगर आपको चाहिए तो मैं इस वीडियो के लिंक में डाल दूंगा, नहीं तो आप खुद भी गूगल कर सकते हैं, आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। एसआईपी कैलकुलेटर करना है, आप रिक्वायरमेंट देखिए कितना पैसा आपको निवेश करना चाहिए, क्योंकि समझदार लोग यही करते हैं दोस्तों। ऐसा नहीं है कि आप खाली पैसा दिए जाएंगे, मकान बाद में मिलेगा, बड़े खुश हो जाएंगे, पर आपकी सारी पूंजी लुट चुकी होगी। कितना अच्छा होगा कि बीस साल के बाद मकान भी आपका होगा, पैसा भी आपका होगा और मकान बिल्कुल फ्री में। I hope दोस्तों मेरा मैसेज आपको मिल गया होगा। और आप अपना अगर मकान प्लान कर रहे हैं तो एसआईपी के बिना मकान प्लान नहीं करेंगे। No EMI without the SIP. आप प्रॉमिस कीजिए खुद से कि आप अच्छे फाइनेंशियल प्लानर बनेंगे, अच्छी investment प्लानिंग करेंगे। दोस्तों अगर आप EMI के साथ में एसआईपी बांध लेते हैं तो जितना पैसा आपका गया है वो तो लौट के आएगा ही, और अगर म्यूचुअल फंड ने ज्यादा रिटर्न दी, ज्यादा परफॉर्मेंस अच्छी दी, तो आपको उससे ज्यादा भी पैसा कमाने को मिलेगा। दोस्तों ये हुई खर्चे का खर्चा और कमाई की कमाई, और मकान एकदम फ्री। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस रखें और इस वीडियो को दोस्तों में शेयर करना ना भूलें, क्योंकि अच्छी इन्फॉर्मेशन ज्यादा से ज्यादा लोगों में पहुंचनी चाहिए।